Hello everyone, this is Deepika, welcome back to my YouTube channel. और आज हम पढ़ने वाले हैं political science के मॉडर्न अप्रोचेज़ में Marxist approach, one of the difficult and tough, uh, toughest topic for the student. तो पहले मैं एक ओवरव्यू दे दूंगी कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं और आज की वीडियो में आपको किन-किन टॉपिक्स पर डिस्कशन होगा। तो marxist approach को समझने के लिए पहला स्टेप क्या है, marxism को समझना। तो मैं बहुत ही शॉर्ट और सिंपल टर्म में समझाऊंगी कि marxism है क्या। Then marxism में जो टर्म यूज़ किए जाते हैं जिसकी वजह से marxist approach स्टूडेंट को टफ लगता है, that is dialectical process and historical materialism में मैं थोड़ा सा फोकस करूंगी, जिससे कि marxist approach की जो टेक्निक्स हैं, जो इंक्वायरी है, पॉलिटिकल इंक्वायरी, वो आपको, आ, समझ में आए और क्लियर हो। फिर हम बात करेंगे marxist approach की, जो आज हमारा टॉपिक है, जिसमें हम बात करेंगे कि marxist approach के मेन कैरेक्टरिस्टिक्स, फीचर्स क्या हैं, और इसको समझने के बाद हम देखेंगे कि marxist approach की, की क्या लिमिटेशंस हैं जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया है इसे। Then देखेंगे कि marxist approach का सिग्निफिकेंस क्या है, क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस रहा है political science के लिए। तो ये चीज़ें आज आपको वीडियो में जानने को मिलेगी। फिर मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करूंगी, जब मैं marxism एक्सप्लेन करूंगी कि ये बेस और सुपर स्ट्रक्चर रिलेशनशिप क्या है। सी, आप हो सकता है कि फर्स्ट टाइम marxism पढ़ रहे हो या marxist approach पढ़ रहे हो, तो I can feel you guys, I can understand your position, जहाँ पे हमें marxism मुझे लगता है सबसे टफ लगता है। But trust me guys, marxism या Marxist approach one of the easiest approach है, one of the easy topic है अगर आप इसे एक स्टोरी की तरह समझ लेते हो। ट्रस्ट मी गाइज, मैं भी आपकी ही पोजीशन में कभी थी जब मुझे ये टॉपिक बहुत टफ लगता था, डिफ़िकल्ट लगता था, कुछ समझ में नहीं आता था कि डायलेक्टिकल प्रोसेस क्या है, historical materialism क्या है, बेस, सुपर स्ट्रक्चर, सब क्या है। बट ट्रस्ट मी, आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही सिंपल एक स्टोरी के फॉर्म में इसे बताऊंगी। So thanks for, thanks for watching. अगर आप नए हो तो please like, share and subscribe my channel. तो एक मैं, अ, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप ना इसे एक स्टोरी के तरीके लेना और इमेजिनेशन करना। जब हम इमेजिन करते हैं तो इन्फॉर्मेशन को लॉन्ग टर्म तक हम रिटेन कर पाते हैं, है ना। आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा ये। तो पिक्चराइजेशन, इमेजिनेशन मस्ट होता है हमारी स्टडीज़ में भी इंफॉर्मेशन को लॉन्ग ड्यूरेशन तक रिटेन करने के लिए।
तो सीरियसली marxist approach से के समझने आ, ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट है, आप देख रहे होगे कि कितने सारे क्वेश्चंस इस टॉपिक से पूछे जाते हैं हर साल, तो इसलिए ये टॉपिक हमारा बहुत इम्पॉर्टेंट है। marxism की बात करें कि what is marxism, तो marxism क्या है, एक तरीके की आप इसे social philosophy, political philosophy, economic philosophy कह सकते हो, क्योंकि इसमें सोशल इशूज़ भी हैं जैसे कि वर्कर्स के राइट्स, एक्सप्लॉयटेशन। पॉलिटिकल क्यों है, क्योंकि हम गवर्नमेंट्स सेटअप की बात करेंगे, इसमें पॉलिटिक्स की भी बात करेंगे, स्टेट की बात करेंगे। इकोनॉमिक फिलोसफी क्यों है, क्योंकि हम इकोनॉमिक फैक्टर्स की बात करेंगे, मोड ऑफ प्रोडक्शंस की बात करेंगे, अर्निंग्स, वेजेस की बात करेंगे। तो marxism क्या है, सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक फिलोसफी है, क्योंकि सारे फैक्टर्स डायमेंशन इस पे इंटरलिंक्ड है। और इसको marxism क्यों कहा गया, क्योंकि ये कार्ल मार्क्स के द्वारा आइडियोलॉजी को सिस्टमेटिक तरीके से प्रोड्यूस किया गया, जिसकी वजह से इस आइडियोलॉजी को marxism नाम पड़ गया। जैसे गांधी जी के जो थॉट्स हैं हम उनको क्या कहते हैं, गांधीज़म कहते हैं ना, तो इसी तरीके से marxism हो गया। अब मेन फोकस इस मार्क्सिस्ट फिलॉसफी का क्या रहा है कि जो स्ट्रगल हो रहा है दो क्लासेस के बीच में, ये क्लासेस क्या हैं, एक कैपिटलिस्ट क्लास है, एक वर्किंग क्लास है। इसके जो बीच में जो स्ट्रगल है उसको एनालाइज किया गया है, एग्जामिन किया गया है और बहुत सारे कारण बताए गए हैं कि क्यों ये स्ट्रगल है। और इसके लिए बहुत सारे मेथड यूज़ किए गए हैं, जैसे डायलेक्टिकल मेथड, historical materialism, ये सारी चीज़ें। अब ये जो स्ट्रगल बताता है कि पावर रिलेशन, जो ये दो क्लासेस के बीच में स्ट्रगल है सोसाइटी में, ये पावर रिलेशनशिप पे बेस्ड है। पावर रिलेशन जब अनइक्वल होती है तो स्वाभाविक सी बात है क्लास कॉन्फ्लिक्ट होगा। आप ही आप जब सिबलिंग्स, आप आप इमेजिन करो, आपके घर में दो, आप दो सिबलिंग्स हो, भाई और बहन। अगर बहन को ज़्यादा पावर दे दी जाती है डिसीज़न मेकिंग में तो आपको बुरा लगता है ना, आपको लगता है सारा, सारे घर पे सारी चीज़ें बहन के कहने पे चल रहे हैं, मेरा तो कुछ हो ही नहीं रहा है, मुझे पावर ही नहीं है, मेरी तो कुछ चलती ही नहीं है, मेरी तो कोई बात ही नहीं मानता है। तो ये जो पावर रिलेशनशिप है ना, ये कन्फ्लिक्ट क्रिएट करती है। और जब ये कन्फ्लिक्ट, ये power relationship exploitative in nature हो जाए कि बड़ी बहन आके आपको मारे, धमकाए और ज़बरदस्ती आपको काम कराए और जो वो बोले वो बॉस बन जाए एक तरीके से, तो वो ये रिलेशनशिप क्या हो गई, एक्सप्लॉइटेटिव हो गई। तो ज़रूरी हो जाता है कि इस आपके अंदर भी आएगा ना कि नहीं भाई अब तो ये इनफ is enough, अब मुझे ये ख़त्म करना होगा और मुझे इसमें ये जो क्लास कॉन्फ्लिक्ट है हमारे बीच में, ये जो पावर रिलेशनशिप है, इसे बैलेंस करना होगा। तो सेम हुआ था marxism में कि ये जो कैपिटलिज्म में या कैपिटलिस्ट सिस्टम में क्लास कॉन्फ्लिक्ट है, इसे ओवरथ्रू करना है।
और हमें इक्वालिटी इस्टेब्लिश करना है, बैलेंस इस्टेब्लिश करना है, जिस उसको कहा गया कि हम सोशलिज्म और फर्दर कम्युनिज्म लाएंगे। समझ में आई इतनी स्टोरी? अगर आपको स... और ये कैसे हम ओवरथ्रू कैसे करेंगे, इसके लिए हम क्रांति करेंगे, रिवॉल्यूशन लाएंगे। जैसे हम घर पे हम धरने पे बैठ जाएंगे, नहीं मम्मी ऐसा नहीं होगा, आपको करना पड़ेगा ऐसी चीज़ें, आपको मुझे भी पावर देनी पड़ेगी, मेरी भी बात सुननी पड़ेगी, राइट। तो हमें कैपिटलिस्ट सिस्टम को ओवरथ्रू करना है एक क्रांति लाकर, और ये क्रांति लाई जाएगी उस क्लास के द्वारा जिसके पास पावर कम है। तो मोटा माटी अगर समझ में आ गया हो आपको, तो हम और डीप में समझेंगे कि भाई ये क्लास कॉन्फ्लिक्ट का ओरिजिन हुआ कैसे, ये जो पावर रिलेशनशिप है इसका बैलेंस बिगड़ा कहाँ से, कैसे एक क्लास के पास पावर हो गई, दूसरी क्लास सिर्फ वर्किंग क्लास बनकर रह गई, ये समझने की कोशिश करते हैं। और इसी में हम समझेंगे कि डायलेक्टिकल प्रोसेस क्या है और historical materialism प्रोसेस क्या है। सिंपली मैं बता दूँ कि marxist approach में हर, जैसा कि मैंने बताया कि अप्रोच में हम क्या करते हैं, कुछ ऐसे प्रोसेस, कुछ ऐसी मैकेनिज्म, कुछ ऐसे टेक्निक्स, मेथड हम एडॉप्ट करते हैं पॉलिटिकल इंक्वायरी के लिए। तो marxism में कार्ल, जब कार्ल मार्क्स ने पॉलिटिकल इंक्वायरी की तो उसमें कुछ मेथड अडॉप्ट किए थे, dialectical method, historical materialism method. अब ये क्या मेथड है? साइंटिफिक मेथड, बिहेवियरलिज्म अप्रोच का तो आपको समझ में आ गया था, ट्रेडिशनल अप्रोच का जो एनालिसिस मेथड है वो समझ में आ गया था आपको। अब मार्क्स, ये डायलेक्टिकल मेथड क्या है? सी, डायलेक्टिकल का मतलब है सिमिलर थिंग की कॉन्ट्राडिक्शंस होना। जैसे कि सोसाइटी में टू क्लासेस प्रेजेंट हैं, एक के पास पैसे हैं, एक के पास नहीं है, एक बॉस है, एक स्लेव है, एक मास्टर है और एक नौकर है, राइट, इस तरीके का। तो टू जो कन्फ्लिक्टिंग थिंग है या two contradictions of the similar thing को डायलेक्टिकल कहते हैं। मतलब सेम, आपका सेम चीज़ का पॉजिटिव फोर्स होना और निगेटिव फोर्स होना। तो डायलेक्टिकल प्रोसेस ऐसे सोसाइटी ऐसे चलता है जिससे हिस्ट्री डेवलप होती है। historical materialism का मतलब ये है कि जो हमारी हिस्ट्री रही है, हिस्टोरिकल डेवलपमेंट हुआ है हमारे जो ह्यूमन सिविलाइजेशन का, ये मैटर पे बेस्ड रही है, राइट। रियलिटीज़ को कंसीडर करने के दो स्कूल ऑफ थॉट हैं। एक ये है जो कहता है कि आइडियाज़ रियल होते हैं, जैसे प्लेटोज, इन्हें आइडियलिस्टिक कहते हैं। दूसरा होता है वो कहते हैं कि मैटर्स रियल होते हैं ना कि आइडियाज़, इन्हें कहते हैं मटीरियलिस्टिक, जैसे कि कार्ल मार्क्स। तो historical materialism में कार्ल मार्क्स ने ये डिफाइन किया कि जो हमारी ओवरऑल हिस्ट्री रही है, हिस्ट्री किसकी, ह्यूमन सिविलाइजेशन की, जैसे पहले ह्यूमन बीइंग गुफाओं में रहता था, हंटिंग करता था, शिकार करता था, राइट, ऐसे। अब हम देखो अभी इतने मॉडर्न हो गए हैं हम लोग, राइट। तो अभी अब ये जो सिविलाइजेशन की ग्रोथ रही है ना, ये historical materialism पे बेस्ड रही है, मतलब मैटर्स के आधार पर मूव किया है, ना कि आइडियाज़ के आधार पर। ये हीगल से अलग है। हीगल कहते हैं कि आइडियाज़ के आधार पर ग्रो किया है, जबकि कार्ल मार्क्स कहते हैं कि मैटर्स के आधार पर किया है। तो historical materialism समझ में आया। ऐसे जो की वर्ड्स हैं बस आप उनको समझते चलना, आपको समझ में आ जाएगा। तो मैं ये मानकर चल रही हूँ कि अभी आपको डायलेक्टिकल समझ आ गया, historical materialism समझ आ गया। तो ये जो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं ना कि एक क्लास स्ट्रगल की शुरुआत कहाँ से हुई, राइट। तो कार्ल मार्क्स कहते हैं कि जो हिस्ट्री प्रोग्रेस किया है ना, ये कॉन्फ्लिक्ट की वजह से हुआ है। historical materialism की वजह से हर एक सोसाइटी में हमेशा से टू क्लासेस, और वो भी टू एंटागोनिस्टिक क्लासेस। एंटागोनिस्टिक का मतलब है दो अपोजिट, मतलब एक हैव्स क्लास, एक हैव्स नॉट क्लास। ये haves and haves not class का डिवीज़न किस बेसिस पे हुआ है? जो प्रोडक्शन है, जो मोड ऑफ प्रोडक्शन है, उनकी ऑनरशिप को लेकर। ओके, तो थोड़ा सा और डिटेल में चलते हैं। तो कार्ल मार्क्स कहते हैं कि जो ह्यूमन बीइंग का पूरी हिस्ट्री रही है ना, एक्सेप्शन इसमें प्रिमिटिव स्टेज को अलग करके ह्यूमन बीइंग की पूरी हिस्ट्री किस चीज़ की हिस्ट्री है? History of class struggle. So human civilization की जितनी भी अभी तक की इतिहास रहा है, हिस्ट्री रही है, ये हिस्ट्री क्लास स्ट्रगल से भरी पड़ी है। एक एक्सेप्शन है इसका, मतलब एक जो शुरुआती दौर में ह्यूमन बीइंग ने शुरुआत किया था, प्रिमिटिव जो सोसाइटीज़ थी हमारी, जो इसे आ, सो, आ, इसे कार्ल मार्क्स ने प्रिमिटिव स्टेज कहा। प्रिमिटिव स्टेज वो स्टेज ह्यूमन बीइंग की रिफ़र करते हैं जहाँ पर ह्यूमन बीइंग गुफाओं में रहता था, हंटिंग करता था, मतलब शिकार करके भोजन करता था, मतलब प्रॉपर्टी की ऑनरशिप नहीं थी, सब चीज़ें कॉमन थी। मतलब जंगल कॉमन है ना, मैं जाऊंगी तो मैं शिकार करके ले आऊँगी, फ्रूट्स तोड़ के ले आऊँगी और अपने घर का और अपना भोजन करेंगे। दूसरा आदमी जाएगा, वो शिकार करेगा, जंगलों से फूड इकट्ठा करेगा और अपने फैमिली को लाएगा। तो प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट नहीं था प्रिमिटिव स्टेज में, हम गुफाओं में रहते थे, राइट, कोई कहीं पे भी शेल्टर बना लेता था, राइट। तो इस इसमें क्या है, जो जो प्रोडक्शन, जो रिसोर्सेज थे, इसकी ऑनरशिप कॉमन थी, तो इसे कार्ल मार्क्स कहते हैं प्रिमिटिव स्टेज। और यहाँ पे जो इकोनॉमिक सिस्टम प्रेजेंट था वो प्रिमिटिव कम्युनिज्म था, कॉमन ऑनरशिप जिसे हम कहेंगे। तो ये हिस्ट्री बस इस स्टेज में क्लास स्ट्रगल नहीं था, सभी बैलेंस थी ना पावर रिलेशनशिप, आपको भी इक्वल पावर है पेड़ों से फल तोड़ने का, मुझे भी है, तो पावर रिलेशनशिप यहाँ बैलेंस्ड है, तो कोई क्लास स्ट्रगल नहीं है।
फिर कार्ल मार्क्स कहते हैं कि जैसे जैसे ह्यूमन बीइंग्स ह्यूमन सिविलाइजेशन में डेवलप होते गए, मतलब एग्रीकल्चर फिर धीरे से डेवलप हुआ, तो ह्यूमन बीइंग ने क्या किया, एक सेटल्ड लाइफ जीना शुरू कर दिया। फिर तो, आ, जो ज़मीनें थी उनको घेर करके वहाँ पे एग्रीकल्चर करने लग गया, फिर घर बनाने लग गया, ज़मीन को किया अपनी झोपड़ी बना ली वहाँ पे, तो बोला ये मेरा घर है, ये मेरा खेत है। तो इस तरीके से ऑनरशिप आई। अब जब ऑनरशिप आई, इस स्टेज को कार्ल मार्क्स कहते हैं स्लेव सिस्टम। तो टोटल कार्ल मार्क्स ने पूरे ह्यूमन बीइंग की सिविलाइजेशन को पांच स्टेज में बांटा है। पहली प्रिमिटिव कम्युनिज्म या प्रिमिटिव स्टेज हमने समझ ली क्या कैरेक्टरिस्टिक थे। अब नेक्स्ट आती है स्लेव सिस्टम। जब जैसे ही लोगों ने, ह्यूमन बीइंग्स ने रिसोर्सेज पे अपनी ऑनरशिप लगा का टैग लगाना शुरू कर दिया ना कि ये मेरा खेत हो गया, ये मेरी ज़मीन हो गई, ये मेरा घर हो गया, तो ये जब सोसाइटी में स्लेव सिस्टम बन गया। कैसे? अब स्लेव सिस्टम में भी दो एंटागोनिस्टिक क्लासेस डेवलप हो गई। एक वो क्लास जो डोमिनेंट थी और उन्होंने जो रिसोर्सेज थे, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन जिसे हम कह रहे हैं पूरे marxism में, तो रिसोर्सेज पे अपनी ऑनरशिप अपनी कर ली क्योंकि वो पावरफुल थे, राइट। तो उन्होंने डोमिनेंस इस्टेब्लिश कर लिया। एक वो क्लास थी जो डोमिनेंस इस्टेब्लिश नहीं कर पाए, ऑनरशिप नहीं कर पाए रिसोर्सेज पे, तो वो गुलाम बनकर रह गए। अब वो किसकी सेवा करेंगे? उन मास्टर्स की जिनके पास प्रॉपर्टी है, जिनके पास मीन्स ऑफ प्रोडक्शन की ऑनरशिप है, तो उनके यहाँ वो एज अ लेबर काम करेंगे, एज अ स्लेव काम करेंगे। तो यहाँ से क्लास स्ट्रगल शुरू हो गया। तो जब क्लास में डिवीज़न है, दो क्लासेस हैं, एक के पास पावर है, एक के पास नहीं है, तो बट ऑब्वियस है ना, जिसके पास पावर है वो दूसरे को एक्सप्लॉइट करेगा। तो इसी तरीके से जो गुलाम थे, जो स्लेव्स थे, उनका एक्सप्लॉइटेशन शुरू हुआ। फिर धीरे धीरे जो स्लेव होंगे वो क्या करेंगे, वो कहेंगे नहीं, इस सिस्टम से हमें बाहर निकलना होगा। फिर फर्दर हिस्ट्री मैटर डेवलप करता है, ह्यूमन बीइंग की हिस्ट्री एडवांस होती है और एग्रीकल्चर लार्ज स्केल में होने लगता है। जब एग्रीकल्चर फुल्ली स्टैब्लिश्ड हो जाता है, लार्ज स्केल में होता है, ट्रेड होने लगता है, तो जो सिस्टम बनता है सोसाइटी में, उसको, उस स्टेज को कार्ल मार्क्स कहते हैं फ्यूडल सिस्टम। अब फ्यूडल सिस्टम में भी दो एंटागोनिस्टिक, मतलब दो कॉन्फ्लिक्ट या कह सकते हो कॉन्ट्रडिक्टरी क्लासेस अवेलेबल प्रोड्यूस होती हैं, उभर कर आती हैं, right, positive force, negative force. तो ये देखो डायलेक्टिकल चल रहा है, अब दो एंटागोनिस्टिक थिंग्स या आ, या जो कन्फ्रंटिंग थिंग है वो साथ साथ चल रही हैं। फ्यूडल सिस्टम नेक्स्ट स्टेज आती है, थर्ड स्टेज। अब यहाँ पर भी दो क्लासेस आ गई। एक वो हो गए जो जिन जो फ्यूडल क्लास के हो गए, जिनके पास प्रॉपर्टी की बहुत लार्ज स्केल में ऑनरशिप है, जैसे कि जमींदार हो गए।
ओके, अब दूसरा जो है वो केवल सिर्फ बेरो जो वो आ, वो क्या है, सिर्फ अपने वेजेस के लिए इन फ्यूडल्स के यहाँ काम कर रहे हैं, इन ज़मींदारों के यहाँ काम कर रहे हैं, वो प्रॉपर लैंडलेस हो गए या लैंडलेस लेबर्स हो गए। ओके, तो यहाँ पर भी दो एंटागोनिस्टिक क्लासेस हैं, एक्सप्लॉइटेटिव सिचुएशन है। फिर फर्दर जैसे हिस्ट्री एडवांस करती है, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आता है, तो फैक्ट्रीज इस्टेब्लिश होती हैं। तो मोड ऑफ प्रोडक्शन जैसे जैसे चेंज हो रहा है, क्लास सोसाइटी में जो क्लासेस हैं वो भी चेंज हो रही हैं, उनका नेचर चेंज हो रहा है। लेकिन आप देखोगे कि ये क्लास स्ट्रगल हर एक स्टेज में बना हुआ है एक्सेप्ट प्रिमिटिव कम्युनिज्म। तो कैपिटलिस्ट सिस्टम में क्या हुआ, फैक्ट्री सिस्टम आया। अब फैक्ट्री सिस्टम में एक क्लास जो पावरफुल थे उनके पास ऑनरशिप हो गई मीन्स ऑफ प्रोडक्शन या रिसोर्सेज की, मतलब फैक्ट्रीज पे, और दूसरी क्लास सिर्फ वर्किंग क्लास बनकर रह गई जिसको हैव्स नॉट क्लास कहते हैं। उसके पास फैक्ट्रीज़ की ऑनरशिप नहीं थी, वो सिर्फ उन फैक्ट्रीज़ में एज अ लेबर काम करता था और उसके बदले उसे पैसे मिल जाते थे। तो ये भी पावर रिलेशनशिप बैलेंस्ड नहीं थी, एक्सप्लॉइटेटिव इन नेचर थी। जो फैक्ट्री ऑनर्स थे, जो कैपिटलिस्ट क्लास या हैव्स क्लास के थे, वो हैव्स नॉट क्लास या वर्कर क्लास का एक्सप्लॉइटेशन करते थे। उनको सफिशिएंट वेजेस नहीं देंगे, एक्स्ट्रा आवर्स काम कराएंगे, इस तरीके की चीज़ें। तो कार्ल मार्क्स डिफाइन कर रहे हैं मेन कैपिटलिस्ट सोसाइटी को, और कैपिटलिस्ट सोसाइटी को समझने के लिए वो हिस्ट्री को समझ रहे हैं कि ये सिस्टम शुरू कहाँ से हुआ। गेटिंग इट? तो अब जो कार्ल मार्क्स हैं वो कहते हैं कि हमें इस एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम को, इस क्लास स्ट्रगल को ख़त्म करना होगा। अब हम ख़त्म करने के लिए क्या करना होगा, प्रेजेंट में जो कैपिटलिस्ट सिस्टम है इसको ओवरथ्रू करना होगा। अब इसे ओवरथ्रू करोगे मतलब इसे उखाड़ फेंकोगे, किसकी सहायता से, किसकी हेल्प से? वर्किंग क्लास इकट्ठे होंगे और वो क्रांति करेंगे, रिवॉल्यूशन करेंगे। और हम क्या इस्टेब्लिश करेंगे, सोशलिस्ट सिस्टम। फिर से सोशलिस्ट सिस्टम जहाँ पर कोई क्लास डिवीज़न नहीं होगा। जब क्लास डिवीज़न नहीं होगा तो क्लास स्ट्रगल भी नहीं होगा। कुल मिलाकर हमें ये जो प्रिमिटिव कम्युनिज्म के ऑलमोस्ट नियर जाना है। सोशलिस्ट सिस्टम ट्रांजिशन फेज होगा, फिर हमें इस्टेब्लिश करना होगा कम्युनिज्म। मतलब जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है इनकी ऑनरशिप कैसे रहेगी, कॉमन तरीके से रहेगी, जैसे प्रिमिटिव कम्युनिज्म या प्रिमिटिव स्टेज में हो रहा था। तो ये फाइव स्टेजेस आपको समझ में आई कार्ल मार्क्स का, और डायलेक्टिकल प्रोसेस समझ में आया कि कैसे हर स्टेज में दो कॉन्ट्राडिक्टरी चीज़ें प्रेजेंट थीं, दो कॉन्ट्राडिक्टरी या कॉन्फ्लिक्टिंग क्लासेस प्रेजेंट थीं, एक हैव्स क्लास, एक हैव्स नॉट. हैव्स क्लास जिसके पास ऑनरशिप थी रिसोर्सेज की, हैव्स नॉट क्लास जिसके पास रिसोर्सेज की ऑनरशिप नहीं थी।
historical materialism समझ में आ गया कि पूरी हिस्ट्री कैसे मोड ऑफ प्रोडक्शन से डिफाइन हुई है और पूरी जो हिस्ट्री है ये हिस्ट्री ऑफ क्लास स्ट्रगल कैसे रही है अकॉर्डिंग टू कार्ल मार्क्स। इतना समझ में आ गया अगर आपको, तो आपको marxism समझ में आ गया। मुझे लगता है कि अगर कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो आप मुझे नीचे। अभी haves and haves not class समझ आ रहा है ना आपको? हैव्स क्लास वो होती है जिसके पास ये जो मीन मोड ऑफ प्रोडक्शन है ना, जैसे फैक्ट्रीज या लैंड हो गया, राइट, इनकी ऑनरशिप होती है। हैव्स नॉट क्लास जिसके पास ऑनरशिप नहीं है मीन्स ऑफ प्रोडक्शन या मोड्स ऑफ प्रोडक्शन, जिसे हम रिसोर्सेज कहते हैं। तो अब हम आते हैं अपने एक्चुअल टॉपिक पे, दैट इज़ marxist approach. मैंने ऑलरेडी पहले आपको बताया था कि मैं पहले marxism एक्सप्लेन करूंगी, देन marxist approach में जाऊंगी, ताकि आपके लिए ही इजी हो सके, मैं आपके लिए एक इजी ग्राउंड बना सकूं जहां पे मार्क्सिज्म, जो marxist approach है उसे समझना आपके लिए आसान हो जाए। ओके गाइस, तो marxist approach अप्रोच में जो मार्क्सिस्ट के, जो कार्ल मार्क्स के सपोर्टर हैं या इवन कार्ल मार्क्स हैं, ये कहते हैं कि हमें पॉलिटिक्स को अगर समझना है, जो रियल नेचर ऑफ पॉलिटिक्स है, तो हमें हिडन बेसिस को समझना होगा, जो जो कि अभी तक के अप्रोचेस ने उसे रिकॉग्नाइज नहीं किया है। हम बस ये देखते हैं कि अच्छा प्रेजेंट में क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसी गवर्नमेंट है, किस तरीके के गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस एंड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, किस तरीके की पावर इक्वेशन है। तो जो कंटेम्प्रेरी सिचुएशन में प्रेजेंट है बस हम उन्हें देख रहे हैं, उनका एनालिसिस कर रहे हैं। सो marxist approach में बात की जाती है कि अगर हमें पॉलिटिक्स का रियल नेचर समझना है तो हमें पहले इंक्वायरी करनी होगी उन हिडन फैक्टर्स की जो हमारे सोशल स्ट्रक्चर को बनाते हैं। और अकॉर्डिंग टू कार्ल मार्क्स वो हिडन फैक्टर्स क्या हैं? Economic factors. Getting it? तो कार्ल मार्क्स कहते हैं कि जो ये कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट आया है ना, ये आया कहाँ से एक्चुअली, इसे समझना है हमें, ना कि ये कि स्टेट क्या है, कैसे काम कर रहा है, स्टेट का रोल क्या है, स्टेट के इंस्टीट्यूशंस क्या हैं। आप पहले ये तो बताइए कि ये जो कॉन्सेप्शन ऑफ स्टेट है इसकी इंक्वायरी पहले करो कि ये आया कहाँ से, ये क्यों बनाया गया स्टेट, किस स्टेज में ये जो स्टेट है वो एग्जिस्टेंस में आया। तो इन देयर ओपिनियन, मतलब जो marxist approach के सपोर्टर सपोर्टर है उनके अकॉर्डिंग स्टेट की जब हिडन बेसिस की इंक्वायरी की गई तो ये पाया गया कि जो सोसाइटी के इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं, जिसको मार्क्सिस्ट सपोर्टर बेस कहते हैं, राइट। तो जो जिस जो कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट है ये डिपेंड करता है इस बेस पे। बेस का मतलब क्या है? इकोनॉमिक बेस, इकोनॉमिक फैक्टर्स, मतलब जो मोड ऑफ प्रोडक्शन है। So mode of production decide कर रहे हैं ना कि किस तरीके की पॉलिटिक्स होगी, किस तरीके का स्टेट होगा, किस तरीके का कल्चर होगा, किस तरीके की सोसाइटी होगी, किस तरीके का रिलीजन होगा। ओके, तो सबसे जो ये हिडन बेसिस की बात कर रहे हैं ना कार्ल मार्क्स, या तो हिडन बेसिस क्या है? ये बेस है, इकोनॉमिक फैक्टर्स। और इसीलिए कार्ल Marxist Approach में कहा गया है कि पॉलिटिक्स और इकोनॉमी को हम अलग करके नहीं पढ़ सकते, हमें इन्हें इंटरकनेक्ट करके पढ़ना होगा। ओके, तो बेस समझ में आया कि Marxist Approach में बेस किसे कहा जा रहा है। तो बेस और सुपरस्ट्रक्चर रिलेशनशिप में हम ये डिस्कस करते हैं कि कैसे इकोनॉमिक फैक्टर्स जो बेस हैं अकॉर्डिंग टू मार्क्सिस्ट सपोर्टर, ये कैसे तय करते हैं कि सुपर स्ट्रक्चर कैसा होगा, मतलब जो नेचर ऑफ पॉलिटिक्स होगा, नेचर ऑफ स्टेट होगा, वो कैसा रहेगा। अब ये कैसे आप समझोगे? अगर इतना समझ में आ गया हो तो मैं फर्दर बताऊं कि जैसे कि कैपिटलिस्ट स्टेज को हम आ, ये हम स्टेज कर रहे हैं ना, जिस स्टेज में कार्ल मार्क्स मार्क्सिस्ट थ्योरी दे रहे थे, Marxist Approach दे रहे थे, हम उसी सोसाइटी को करेंगे। So capitalist stage, capitalist stage में हमने देखा था कि दो एंटागोनिस्टिक क्लासेस हैं, एक हैव्स क्लास, एक हैव्स नॉट क्लास, राइट। सो अब हैव्स क्लास क्या कर रही है, इसको तो अपने इंटरेस्ट को सेफगार्ड करना है, प्रोटेक्ट करना है, मतलब अपने बेस जो मोड ऑफ प्रोडक्शन है, ये एक हैव्स क्लास चाह रही है कि उसकी ओनरशिप मेरे तक ही रहे और जो ये हैव्स नॉट क्लास है ये चुपचाप बस काम करते रहें। ओके, ना तो हम अपना प्रॉफिट या सरप्लस वैल्यू इनके साथ शेयर करेंगे और ना ही हम इन्हें ज़रूरत से ज़्यादा वेजेस देंगे। Getting it? तो अब इसके लिए इन्होंने क्या किया, इस तरीके का पॉलिटिक्स या इस तरीके का पॉलिटिकल सिस्टम बनाया जो इनके इंटरेस्ट को सेव कर सके, सेफगार्ड कर सके, प्रोटेक्शन दे सके। और इसके लिए इन्होंने अकॉर्डिंग टू मार्क्सिस्ट क्या बनाया, स्टेट बना दिया। तो स्टेट को इन्होंने काम क्या दिया कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करो, बाकी इकोनॉमी में आपका कोई लेना देना नहीं है। भाई स्टेट का क्या काम दिया गया था कि सिर्फ आपको लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना है। तो मार्क्सिस्ट कहते हैं कि जो ये स्टेट का नेचर जो बनाया गया है ना कि आप, आप पुलिस स्टेट की तरह काम करें या सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर देखें, आप गवर्नेंस करें, बाकी इंडिविजुअल को फ्रीडम एंड लिबर्टी रहने दें, इकोनॉमिक स्फेयर में आप इंटरफेयर ना करें।
तो ये सिर्फ इसलिए बनाया गया ताकि ये जो हैव्स क्लास है अपने इकोनॉमिक बेस को सेफगार्ड कर सके, अपने जो फैक्ट्रीज़ हैं, अपनी प्रॉपर्टी है उसको प्रोटेक्ट कर सके, राइट। और इस तरीके से स्टेट एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सप्लॉयटेशन बन गया जो किसके हाथ में था, आप, आपके हैव्स क्लास के हाथ में। तो ये है hidden basis of the entire social structure जिसको कार्ल मार्क्स ने बेस और सुपर स्ट्रक्चर रिलेशनशिप के माध्यम से एक्सप्लेन किया है। अब आपको समझ में आया कि marxist approach के अकॉर्डिंग स्टेट कैसे एग्जिस्टेंस में आया और स्टेट का नेचर जो है ना वो एक्सप्लॉइटेटिव क्यों है। भाई स्टेट को पावर दी जाएगी तभी तो आप अपने इंटरेस्ट को सेव कर सकते हो। ओके, तो ये समझ में आ गया बेस स्ट्रक्चर एंड रिलेशनशिप। तो फर्दर चलते हैं, अब marxist approach के मेन कैरेक्टरिस्टिक या फीचर्स को समझ लेते हैं। तो marxist approach कहता है कि जो पॉलिटिकल इंक्वायरी है दैट इज़ हिस्टोरिकली ओरिएंटेड। मतलब अगर आपको सोसाइटी की जो social and political problems and issues हैं अभी कॉन्टेम्पररी टाइम पे, इनको समझना है तो हमें हिस्ट्री को समझना होगा। जैसे कार्ल मार्क्स ने कैपिटलिस्ट सोसाइटी को समझने के लिए कि यहाँ पर इतनी इनइक्वालिटी क्यों है या ये क्लास स्ट्रगल कैपिटलिस्ट सोसाइटी में क्यों प्रेजेंट है, इसको समझने के लिए कार्ल मार्क्स ने हिस्ट्री को समझा, ह्यूमन बीइंग की पास्ट हिस्ट्री को समझा कि कैसे प्रिमिटिव स्टेज में इक्वालिटी थी, बैलेंस्ड पावर रिलेशनशिप थी, लेकिन स्लेव सोसाइटी, फ्यूडल सोसाइटी में इन सब में कैसे कैसे आकर क्लास स्ट्रगल आना शुरू हुआ। तो पॉलिटिकल इंक्वायरी कैसी होनी चाहिए, हिस्टोरिकली ओरिएंटेड होना चाहिए, ना कि सिर्फ प्रेजेंट जो इश्यूज़ हैं सोशल या प्रॉब्लम्स उस तक लिमिटेड नहीं होनी चाहिए पॉलिटिकल इंक्वायरी। पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स समझ में आ गया कि हिस्टोरिकली ओरिएंटेड क्यों होनी चाहिए। इसीलिए मैंने marxism आपको पहले पढ़ाया है ताकि अब आपको चीज़ें समझ में आए। नेक्स्ट, जो marxist approach है ये कहता है कि जो स्टडी ऑफ पॉलिटिक्स है ये लिंक होनी चाहिए इकोनॉमिक के साथ में, इकोनॉमिक फैक्टर्स के साथ में। तो अगर पॉलिटिक्स को आपको समझना है तो बिना इकोनॉमिक्स या इकोनॉमिक सिस्टम को समझे आप पॉलिटिक्स को नहीं समझ सकते हो। marxist approach में ये कहा गया। अब क्यों नहीं समझ सकते हो भाई? तो मार्क्सिस्ट के जो सपोर्टर हैं अप्रोच के, वो क्या कहते हैं कि भाई जो बेस है ना, जो इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं, वही तो डिसाइड कर रहे हैं कि पॉलिटिक्स का नेचर कैसा होगा, स्टेट का नेचर कैसा होगा। तो आपको पॉलिटिक्स समझना है लेकिन जो उसका रूट कॉज है वही नहीं समझ रहे हो तो आप पॉलिटिक्स कैसे समझ पाएंगे? Getting it? ये इस पिक्चर से फिर से मैं आपको थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर दूं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे।
तो marxist approach में कहते हैं कि अगर आपको सुपर स्ट्रक्चर जिसमें स्टेट, पॉलिटिक्स सब आते हैं, इसे समझना है तो आपको पहले बेस समझना होगा, आपको पहले इकोनॉमिक सिस्टम समझना होगा, राइट। जैसे एग्जाम्पल अगर देखा जाए तो कार्ल मार्क्स ने भी समझा ना कि जो कैपिटल सिस्टम है ये कैसे काम कर रहा है, जिसकी वजह से स्टेट का नेचर ऐसा है जो लॉ एंड ऑर्डर तक लिमिटेड है। फिर इसके लिए उन्होंने इतिहास समझा कि अच्छा फ्यूडल सोसाइटी में भी ऐसा ही था, राइट, स्लेव सोसाइटी या स्लेव स्टेज में भी ऐसा ही था। गेटिंग it? तो study of politics and economics interlinked है, ओके। और अगर आप पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स को अलग कर देते हो, सेपरेट करके समझ रहे हो, तो आप रियलिटी नहीं समझ पाएंगे और आप कंफ्यूज हो जाएंगे। Getting it? Next है, तो अकॉर्डिंग टू marxist approach जो एनालिसिस है वो किस पे बेस्ड होना चाहिए? इकोनॉमिक ओरिएंटेशन। मतलब जब आप पॉलिटिकल इंक्वायरी कर रहे हो तो आपकी जो एनालिसिस होगी वो इकोनॉमिक ओरिएंटेशन, जैसे कि हमने देखा है ना कि पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स को इंटरलिंक्ड करके पढ़ना है, तो सोशल और पॉलिटिकल इश्यूज़ की रियलिटी को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम जो हमारा जो ओरिएंटेशन हो, जो हमारा आउटलुक हो, वो कैसा हो? इकोनॉमिक आउटलुक हो। मतलब हम इकोनॉमिक फैक्टर्स को भी कंसीडर करके चलें, नहीं तो हम सोशल और पॉलिटिकल इश्यूज़ की रियलिटी को नहीं समझ पाएंगे और कंफ्यूज हो जाएंगे। Got it? ये नेक्स्ट फीचर है आ, कम, आ, जो marxist approach हम पढ़ रहे हैं उसका ये कि हमें मेथड यहाँ पे क्या लेना है, डायलेक्टिकल मेथड। अब जैसे कि बिहेवियरल अप्रोच में हम कैसी मेथडोलॉजी अडॉप्ट कर रहे थे, साइंटिफिक मेथडोलॉजी अडॉप्ट कर रहे थे ना। फिर पोस्ट बिहेवियरलिज्म आया, पोस्ट बिहेवियरलिज्म में हम साइंटिफिक मेथड के साथ साथ पे वैल्यू लेडन जो, जो नॉर्मेटिव मेथडोलॉजी थी उसे भी ले कंसीडर कर रहे थे ना। तो मार्क्सिस्ट में, marxist approach में किस तरीके की मेथडोलॉजी अडॉप्ट की गई, dialectical methodology, dialectical method. Dialectical method मैंने ऑलरेडी बताया आपको कि सिमिलर थिंग की दो कॉन्फ्लिक्टिंग चीज़ें प्रेजेंट होना, positive force, negative force, right, जिसकी वजह से क्लास स्ट्रगल तैयार हुआ था। जैसे कि स्लेव सोसाइटी में हमने दो एंटागोनिस्टिक क्लासेस देखी थी, slave class and the master class. उसी तरीके से कैपिटलिस्ट सिस्टम में हम दो एंटागोनिस्टिक क्लासेस देख रहे हैं सेम टाइम पे, सेम सोसाइटी में, एक हैव्स क्लास जिसे आप बुर्जुआ क्लास कहते हैं या प्रोलिटरेट क्लास, दूसरी जो हैव्स नॉट क्लास। नेक्स्ट है कि जो स्टेट है बेसिकली ये एक तरीके से हम इसे अवॉइड नहीं कर सकते हैं, this is inevitable. मतलब जिस तरीके का क्लास कॉन्ट्राडिक्शंस प्रेजेंट है इस डायलेक्टिकल मेथड के थ्रू हमने ये फाइंड आउट किया कि हर सोसाइटी में क्लास कॉन्ट्राडिक्शंस प्रेजेंट है। अब ये क्लास कॉन्ट्राडिक्शन है तो हमारा जो स्टेट है ना ये मस्ट है, आप स्टेट को अवॉइड नहीं कर सकते हैं। द रीज़न इज़ दिस कि हम कैपिटलिस्ट सोसाइटी का एग्जाम्पल अगर लें तो जो हैव्स क्लास है ना, उसे अपने इंटरेस्ट को सेफगार्ड करनी है तो वो स्टेट बनाएगा ना to protect their interest, their their property, their factories. Okay, तो क्लास कंट्राडिक्शन की वजह से स्टेट मस्ट हो जाता है। अब हम जब क्लास मेन देखो कार्ल मार्क्स का क्या है या Marxist Approach में क्या है कि हमें स्टेट को ख़त्म करना था। क्यों? क्योंकि स्टेट क्या है, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सप्लॉयटेशन है। तो स्टेट को आप तभी ख़त्म कर पाओगे जब क्लास कंट्राडिक्शंस ख़त्म कर पाओगे। जब तक क्लास कंट्राडिक्शंस रहेगा तब तक स्टेट प्रेजेंट रहेगा, कार्ल मार्क्स ये कहते हैं। तो अगर आपको स्टेट अबॉलिश करना है, ख़त्म करना है, तो आपको क्लास कंट्राडिक्शंस ख़त्म करना है। जब आपको क्लास कंट्राडिक्शंस ख़त्म करना है तो आपको क्या करना होगा, कैपिटलिस्ट सिस्टम को ओवरथ्रू करना होगा, उखाड़ फेंकना होगा और उसकी जगह आपको सोशलिज्म, कम्युनिज्म इस्टेब्लिश करना होगा, राइट right? समझ आया? और हमें ये स्टेट को क्यों उखाड़ फेंकना है, ऑलरेडी मैंने बताया कि ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सप्लॉयटेशन है। तो पॉलिटिकल इंक्वायरी के बाद Marxist Approach में ये पाया जाता है कि जो स्टेट है this is the instrument of exploitation. क्यों इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सप्लॉयटेशन है? क्योंकि जो बेस है उसने ही बनाया है इस सुपर स्ट्रक्चर को। जो कैपिटलिस्ट क्लास है उसने स्टेट को आर्टिफिशियली कंस्ट्रक्ट किया है जिससे कि वो अपने इंटरेस्ट को सेफगार्ड कर सके, अपनी प्रॉपर्टी, अपनी फैक्ट्रीज को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सके। State law and order maintain करेगी ना, तो वर्किंग क्लास क्या रहेगी, दबे हुए लोग बस ऐसे काम करते रहेंगे। गेटिंग इट? तो ये सारे फीचर्स और कीवर्ड समझ आ रहे हैं ना आपको? आपने आपको इमेजिन करना है चीज़ें, राइट? तो अब अभी आपको अगर Marxist Approach समझ में आ गया हो कि किन किन चीज़ों पे फोकस किया गया है, तो हम थोड़ा क्रिटिसाइज़ भी करेंगे। भाई जहाँ पर कार्ल मार्क्स या Marxist Approach में इतना ज़्यादा फोकस किया जाएगा किस चीज़ पे, इकोनॉमिक फैक्टर, बेस पे या इस तरीके की चीज़ों में, तो भाई इसको क्रिटिसिज्म भी मिलेगा ना। तो क्रिटिसिज्म में हम देखते हैं कार्ल पॉपर जो हैं, ये इन्होंने बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया है कार्ल मार्क्स को और इसे one of the enemy of the open society कहा है। ये चीज़ें आप एग्जाम में मेंशन करना, getting it. So along with the Plato, Hegel, Marx को भी कार्ल पॉपर ने क्या कहा है, enemy of the open society. अब enemy of the open society क्यों? क्योंकि जो कार्ल मार्क्स ने जिस तरीके की सोशल इंजीनियरिंग की बात की है ना, सोशल इंजीनियरिंग का यहाँ पे पता है क्या मतलब है?
सोशल मतलब सोसाइटी का सेटअप ही चेंज कर देना है। इंजीनियरिंग का मतलब क्या है? आपको नई चीज़ें री इंट्रोड्यूस करनी है, पुरानी चीज़ों को फेंकनी है, मतलब चेंज करना है सेटअप सोसाइटी का। तो कार्ल मार्क्स ने कहा ना कि कैपिटलिज्म को ओवरथ्रू कर दो, उखाड़ फेंको, इसकी जगह क्या इस्टेब्लिश करो, सोशलिज्म इस्टेब्लिश करो। तो ये जो social engineering Karl Marx suggest कर रहे हैं, तो जो कार्ल पॉपर हैं इन्होंने इसे रिजेक्ट किया और बोला है कि ये बहुत ही डेंजरस है सोसाइटी के लिए। फर्दर इन्हें क्रिटिसाइज़ किया गया जो marxist approach है उसको कि इन्होंने इकोनॉमिक फैक्टर जो बेस है ना, जो mode of production, economic factor को ही पूरी तरीके से इम्पोर्टेंट बताया है। अदर फैक्टर्स जो पॉलिटिक्स में रहते हैं जैसे नेशनैलिटी, फ्रेंडशिप, रिलीजन, इन सब चीज़ों को इग्नोर कर दिया है। अब सोसाइटी में ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ हमेशा कॉन्ट्रडिक्शंस ही होगा, क्लास स्ट्रगल भी होगा, कोऑपरेशन भी तो रहता है ना बहुत सारी चीज़ों में। तो क्रिटिक्स कहते हैं कि marxist approach ने सिर्फ इकोनॉमिक फैक्टर्स पे ही फोकस किया है, जो अदर एस्पेक्ट है पॉलिटिक्स के उस पर इग्नोर किया है, उस पर कोई काम नहीं किया। तो this is the one aspect और इसकी वजह से ये इनकम्प्लीट हो जाती है ये ये अप्रोच। नेक्स्ट है क्रिटिसाइज, जो क्रिटिक्स हैं वो कहते हैं कि जो marxist approach के सपोर्टर थे जैसे कार्ल मार्क्स, इन्होंने बहुत सारे पॉलिटिकल फिनोमिनाज को प्रेडिक्ट नहीं किया था, देखा नहीं था, सोच नहीं पाए थे, राइट। भाई politicaltheory या पॉलिटिकल अप्रोच का मेन काम क्या था? पोस्ट बिहेवियरिज्म में हमने देखा था, मॉडर्न अप्रोच में फ्यूचरिस्टिक अप्रोच, फ्यूचर के इवेंट्स को प्रेडिक्ट कर पाना, तभी तो आप रिलेवेंट बना पाएंगे ना political science को। तो marxist approach में से के जो मेथड से मेथडोलॉजी थे, इसमें से फ्यूचर की जो चीज़ें हुई थी जैसे कि फासिज्म का उदय होना, टोटलिटेरियनिज्म का होना, फिर आप देखोगे कि वेलफेयर स्टेट आ जाता है कि गवर्नमेंट का काम सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना नहीं है, पॉजिटिव पॉलिसीज़ भी लाना लोगों के लिए, ये भी काम है गवर्नमेंट का। तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं marxist approach ने प्रेडिक्ट नहीं किया था। नेक्स्ट है कि जो कार्ल मार्क्स ने न्यू सोशल ऑर्डर इमेजिन किया था ना कि कम्युनिज्म होगा, हम प्रिमिटिव स्टेज के तरीके से एक सोसाइटी सेटअप करेंगे कैपिटलिज्म को उखाड़ फेंक कर। तो प्रोफेसर सेबाइन कहते हैं इस इस न्यू सोशल ऑर्डर को इन्होंने कहा है यूटोपिया, मतलब काल्पनिक है ये, दो कि it is generous and humane but it is utopian, मतलब ये एक ऑब्स्ट्रैक्ट चीज़ हो सकती है। क्या ऐसा पॉसिबल है प्रेजेंट टाइम में कि कैपिटलिस्ट सिस्टम को आप उखाड़ फेंकें और कम्युनिज्म इस्टेब्लिश कर दें? और फर्दर ये चीज़ आगे और प्रूव होती है क्रिटिसाइज इसके क्रिटिसिज्म का कारण बनती है, जब कम्युनिस्ट सिस्टम का कोलैप्स होता है। आपको याद होगा कोल्ड वॉर जब एंड होता है तो यूएसएसआर का कोलैप्स होता है, फिर से यूएस की हेजेमनी इस्टेब्लिश हो जाती है। तो जब यूएसएसआर का कोलैप्स हुआ, कम इससे ये पता चला कि जो कम्युनिज्म है ये प्रैक्टिकली एंड थ्योरी दोनों तरीके से क्या है, अच्छा नहीं है, तभी तो फेल हो रहा है ना, क्यों फेल हो रहा है। तो जो शॉर्टकमिंग्स थी marxist approach की वो उसको और ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया जाने लगा after the collapse of communism. तो ये कुछ क्रिटिसिज्म थे। होप सो आपको वैल्यूएबल पॉइंट्स मिल गए हैं अपने आंसर में मिलने लिखने के लिए। अब हम कंक्लूड कैसे करेंगे आंसर को? सी, marxist approach आने से बहुत सारे बेनिफिट्स हुए थे, दो कि इतने सारे शॉर्टकमिंग्स हैं, बट स्टिल आप देखेंगे कि जो political science को स्टडी करने का एक नया पर्सपेक्टिव मिल गया था। अब वो नया पर्सपेक्टिव क्या था कि political science के जो जो प्रॉब्लम्स थे उस टाइम की सोसाइटी में, इनइक्वालिटी, पॉवर्टी की सोसाइटी प्रॉब्लम्स, उस पर भी ध्यान दिया जाने लगा था। और आप देखोगे कि वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट आया जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट था, राइट। भाई लिबरलिज्म ने जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी थी उसने अपने आप को रिफॉर्म किया, एक वेलफेयर स्टेट इस्टेब्लिश किया जहाँ पर स्टेट का काम क्या था, सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना नहीं था, जो सिटीजन्स थे, जो पीपल्स थे, उनके लिए वेलफेयर का काम करना। ओके, सो डीपर स्क्रूटनी की गई थी नेचर ऑफ पॉलिटिक्स को, और जो इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव था पॉलिटिक्स में उसको भी इंक्लूड किया गया। तो होप सो कि आपको ये समझ में आया होगा marxism. See, I tried my best कि मैं आपको इसको सिंपलेस्ट तरीके पे समझा पाऊँ। सो डू कमेंट बिलो कि आपको कैसा लगा, क्या आपको समझ में आया आज का लेक्चर और ये marxism, marxist approach. फिर से मैं एक चीज़ कहूँगी कि जब भी आप मेरा लेक्चर सुनना, आप चीज़ों को इमेजिन करना, और एक दो बार जब इस लेक्चर को सुनोगे, एक स्टोरी के तरीके से इमेजिनेशन अपने दिमाग में लाओगे तो समझ में आ जाएगा फॉर श्योर। और आपको फोकस कहाँ करना है, जो ये कीवर्ड्स हैं इनको समझने की कोशिश करोगे तो आपको marxism या marxist approach समझना और भी आसान हो जाएगा। Got it? और जितने भी मैंने पॉइंट्स दिए हैं ये सारे पॉइंट्स आप अपने एग्जाम्स में ज़रूर मेंशन करना, और एग्जाम्पल्स और भी आप मेंशन कर सकते हो जो मैंने एक्सप्लेन करने के दौरान दिया है आपको। So this is all for today guys. Thanks for watching. See you in the next video. Bye bye, take care.